नमस्कार दोस्तों, मैं RajeshSir Kumar Sharma। आज का विषय शुरू करने से पहले सभी को जय हिंद। सो दोस्तों, आज का मेरा विषय बड़ा खास होने वाला है। सो बात ऐसी है कि आज की जो वीडियो है गर्ल्स के लिए है। सो गर्ल्स स्केल पर हरमोनियम पर सारे सुर मैं बताने वाला हूँ कि ये सुर कौन सा, ये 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 कौन सा सुर है, ये कौन सा, ये कौन सा, ये कौन सा, ठीक है। सो बात है ये कौन कौन से सुर है और ये क्या सुर है, ठीक है, वो सारा शेयर करने की कोशिश करूंगा। सो वीडियो चलते चलते शेयर कर दो, उन बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश करो जिनको अभी तक बढ़िया सा लेसन नहीं है। सो पूरा वर्ल्ड मुझे सुनता है, बहुत खुशी है, और पूरा भारत भी मुझे सुनता है, उसकी भी मुझे बहुत खुशी है। पर मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये होगी कि जब आप ये सारे सुर याद कर लोगे, क्योंकि मोस्टली YouTube पर लाखों वीडियो पर गर्ल्स स्केल से ना बहुत कम लेसन शेयर है। सो मैंने सोचा चलो यार बना के शेयर करते हैं। सो गर्ल्स का क्या होता है कि एक दो तीन चार ये सा होता है, बॉयज़ का सा ये होता है, ठीक है, सा रे गा मा पा धा नी सा, ये बॉयज़ का है तो गर्ल्स का है सा रे गा मा पा धा नी सा। सो आइए टॉपिक शुरू करते हैं, ठीक है, सिलसिला। सो गर्ल्स का एक दो तीन चार, चौथा काला ये सा है, शुद्ध सुर है सात, सा रे गा मा पा धा नी सा। अगर किसी को मेरी स्पीच फास्ट लगती है तो YouTube की सेटिंग में जाना, मेरी वीडियो को स्लो करके सुनना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो भाई यह है मीडियम स्केल, सा रे गा मा पा धा नी सा, यह है हाई स्केल, ठीक है भाई। उसके बाद लड़कियों का यहां से यहां तक स्केल में बारह सुर हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। आसान सी भाषा में कह लो कि सात मुख्य सुर, ठीक है, पांच कुछ अन्य सुर। तो ये रे कोमल हो गया, गा कोमल हो गया, मा तीव्र हो गया, धा कोमल हो गया, ये नी कोमल हो गया। तो सिलसिला शुरू करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात सुर, आठ नौ दस ग्यारह बारह, बस इतना याद कर लो, आपको सब तक समझना आ जाएगा। तो उसके बाद ये था मीडियम पिच, अब हाई पिच है सा रे गा मा पा धा नी सा, ठीक है। तो गर्ल्स का यह है हाई पिच, सा रे गा मा पा धा नी सा। ये खड़े सुर हैं, मैंने कोई खिसकाए नहीं है इधर उधर। सो ये रे कोमल हाई पिच का, गा कोमल हाई पिच का, ठीक है, मा तीव्र हाई पिच का, नी कोमल हाई पिच का, ये धा कोमल है हाई पिच का, ये नी कोमल है, ठीक है भाई। दोबारा रिपीट करो, सा रे गा मा पा धा नी सा, ठीक है। ये रे कोमल, गा कोमल, मा तीव्र, धा कोमल, नी कोमल। उसके बाद ये सुपर हाई पिच है, ठीक है, अति तार सप्तक जिसको हम कह सकते हैं, सा रे गा मा। तो ये भाई रे कोमल है, गा कोमल और ये मा तीव्र है। तो यहां से लेके यहां तक सारे सुर बता चुका हूं। उसके बाद ये सा नी धा पा मा, यह मंद्र सप्तक है। अगर इसके पीछे बटन होता तो अति मंद्र सप्तक चले जाता।
सा नी धा पा मा, तो ये है लो पिच का, ये नी कोमल हो गया, ये धा कोमल हो गया, ये मा तीव्र हो गया, ठीक है। उसके बाद ये गा शुद्ध है। तो आइए यहां से लेके यहां तक सारे सुर बताने की कोशिश कर रहा हूं। जो पहला सुर है मेरे सुर मतलब harmonium में, ये गा शुद्ध है, ये मा शुद्ध है, ये मा तीव्र है, ये पा शुद्ध है, ये धा कोमल है, ये धा शुद्ध, ये नी कोमल, नी शुद्ध, सा, ठीक है। जिस किसी को मेरी स्पीच फास्ट लग रही है, YouTube की सेटिंग में जाना, मेरी वीडियो को स्लो करके आप सुन सकते हो, ठीक है। सा, रे कोमल, रे शुद्ध, गा कोमल, गा शुद्ध, मा, मा तीव्र, पा, धा कोमल, धा शुद्ध, नी कोमल, नी शुद्ध, सा, ठीक है। उसके बाद सा हाई पिच का, रे कोमल हाई पिच का, रे शुद्ध हाई पिच का, गा कोमल हाई पिच का, गा शुद्ध हाई पिच का, मा तीव्र हाई पिच का, मा शुद्ध हाई पिच का, मा तीव्र हाई पिच का, ठीक है। पा हाई पिच का शुद्ध, धा कोमल हाई शुद्ध का, हाई पिच का, धा शुद्ध है ये हाई पिच का, ये नी कोमल हाई पिच का, और ये नी शुद्ध हाई पिच का, और ये सा, ठीक है। इसके बाद अति तार सप्तक सुपर हाई पिच शुरू होता है, सा रे गा मा, ये रे कोमल हाई पिच का, गा कोमल हाई पिच का, गा शुद्ध हाई पिच का, मा तीव्र। मेरी वीडियो में तीन मिस्टेक हुई हैं, ठीक है, और उसको इग्नोर करना है, थोड़ा सा बताते हुए गलती हो गई थी। जैसे कि ये धा शुद्ध है तो मैंने बोल दिया था धा कोमल है, ऐसा नहीं, तो मैंने उसको बाद में रिपीट करके सही भी बताया। सो कोई बैड comment मत करना भाई, वीडियो बड़ी मेहनत से बनती है और माइंड सेट करके बैठना पड़ता है, बार बार मैं कैमरा नहीं सेट कर सकता। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको मेरी कोशिश पसंद आएगी, ठीक है भाई। सो चलती चलती वीडियो शेयर कर दो, उन बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश करो जिनको अभी तक बढ़िया सा लेसन नहीं मिला। सो लास्ट में एक चीज और शेयर करने वाला हूं कि चलो मैं अपने क्वेश्चन पेपर को बना लेता हूं रफली। देखो भाई, रे कोमल ये होता है, कोमल का साइन ये होता है, गा कोमल हो गया, कोमल का साइन ये होता है, मा तीव्र हो गया ऐसा होता है, तीव्र का साइन ऐसा, धा कोमल, ये नी कोमल हो गया, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। इसको इंग्लिश में फ्लैट बोलते हैं, इसे शार्प बोलते हैं, फ्लैट, ठीक है, ये भी फ्लैट है, ये भी फ्लैट है, ठीक है। नेचुरल का कोई साइन नहीं होता, ठीक है। कोमल का ये होता है, बी फ्लैट हो गया, तीव्र खड़ा ऐसे हैश होता है। सो दोस्तों ये था कोमल और तीव्र सुर का, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आप सबको मेरी कोशिश पसंद आएगी। नाम है राजेश कुमार, ठीक है। जाते जाते नमस्कार, thank you, जय हिंद।